सम्मानित साथियों को मेरा नमस्कार। mk education chenal में आपका स्वागत है। साथियों, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहेगा। Pratibha parv के बहुत सारे वीडियो मेरे चैनल में डले हुए हैं, तो आप वहां से भी इन वीडियो को प्राप्त कर सकते हैं। बच्चे इन वीडियो को देखकर अपने कठिनाई का स्तर जान सकते हैं, उन्हें जो भी चीज़ कठिन लग रही है तो आप वीडियो की सहायता ले सकते हैं। इसी उद्देश्य से वीडियो बनाए गए हैं। Pratibha parv मूल्यांकन वर्कशीट 2021-22 विषय अंग्रेजी सामान दिया गया है। कक्षा सातवीं खंड अ। विद्यार्थी सर्वप्रथम यहाँ पे अपना नाम लिखेंगे, पिता का नाम, कक्षा एवं जिस विद्यालय में वे अध्ययनरत हैं वहाँ का स्कूल का नाम। खंड अ के अंतर्गत 16 प्रश्न शामिल होंगे। एक बार हम इसके निर्देशों को पढ़ लेते हैं। कौशल आधारित लिखित प्रश्न वर्कशीट में दिए गए प्रश्न दिए गए प्रश्नों के उत्तर वर्कशीट में प्रश्न के नीचे या आगे दिए गए स्थान पर निर्देश अनुसार लिखे जाएंगे। खंड और खंड ब अब कोविड नाइन्टीन के कारण जो विद्यालय बंद हो गए हैं उन, उनको अब हमें घर पर ही रह के कंप्लीट करना है मूल्यांकन वर्कशीट और मूल्यांकन प्रोजेक्ट शीट। यहाँ से वर्कशीट पर कार्य करना प्रारंभ करें। एक बार हम इसके पैसेज को पढ़ लेते हैं, फिर इसके उत्तरों को देख लेंगे। Read the passage and answer the following question. निम्नलिखित गद्यांश को पढ़कर प्रश्नों के उत्तर दीजिए। Tenzing and Hillary were climbing the peak of Everest, balancing their bodies carefully. They were tired, but they did not lose hope. They were machines forward to set their feet in the snow. Tenzing made a pit to find out how deep uh, the snow was. As they were climbing, they saw a 12 meters high uh, steep rock with great difficult and care the conduct uh, climbing uh, up the steep rock. Finally, their struggle and they were at the peak of Everest, Mount Everest, the world high, highest peak. Uh, Tenzing and Hillary looked at each other with excitement. Excitement. Uh, their heart were filled with joy. इसके गद्यांशों को हमने एक बार पढ़ लिया है। माउंट एवरेस्ट के बारे में इसमें दिया गया है कि जो दो व्यक्ति माउंट एवरेस्ट की चोटी पे चढ़ रहे थे, तेजिंग और हिलेरी, उसके बारे में दिया गया है कि उनको कौन-कौन सी चीज़ों का सामना करना पड़ा, उसी से रिलेटेड यहाँ पे बातें दी गई हैं। अब इसके हम प्रश्नों पे आते हैं। Tenzing and Hillary were able to climb Everest because they were, तो इसका सही उत्तर आ जाएगा बी नंबर का, करेजियस।
अगला प्रश्न देखते हैं, the highest peak in the world is, तो संसार की सबसे ऊंची चोटी Mount Everest. Why were Tenzing and Hillary finding is it difficult to climbing to mountain? तो यहाँ आ जाएगा the snow on the rock was melting. फिर अगला क्वेश्चन चौथे नंबर का है, why were Tenzing and Hillary excited? Way excited क्यों हो गए थे? तो they hard they had reached the peak, क्योंकि वे माउंट एवरेस्ट के ऊपर चढ़ गए थे, इसलिए वे बहुत ज़्यादा उत्सुक थे। They rhyming word for crown is, तो क्राउन का जो रिमिंग होगा वो ब्राउन हो जाएगा, बी नंबर का। द प्लूरल ऑफ माउस, तो इसका बहुवचन माउस का हो जाएगा माइस, एम आई सी। अगला प्रश्न है, is known as the ship of desert, मतलब रेगिस्तान का जहाज किसे कहते हैं? तो camel. Radha Khalistan Rekha are two sister, तो यहाँ पे आ जाएगा and, Radha and Rekha are two sister. अगला प्रश्न पढ़ते हैं, नौ से लेकर तेरह तक के प्रश्नों को हम हल करते हैं। लघु उत्तरीय प्रश्न के अंतर्गत नौवां प्रश्न है, where do we get fresh air from? तो the best place to feed fresh air and environment to live is forest. अगला क्वेश्चन है, what does the child see when he is up in the air? तो the child see tree, rivers and cattle over the countryside while he is up in the air. अगला प्रश्न देखते हैं, who swing on the branches of the banyan tree? तो monkey swing on the branches of the banyan tree. अगला है, underline the adverb in the following lines in write. तो यहाँ से सेंटेंस में से हमें एडवर्ब को छांटना है, तो यहाँ पे स्लोली और यहाँ पे हो जाएगा ईयरली, दोनों ए और बी दोनों के आंसर यहाँ पे दिए गए हैं। तेरहवें नंबर का प्रश्न पढ़ते हैं, write the comparative and superlative degree of the following words. तो ओल्ड का हो जाएगा सुपरलेटिव ओल्डर और सॉरी कॉम्परेटिव ओल्डर और सुपरलेटिव ओल्डेस्ट, और यंग का कॉम्परेटिव यंगर और सुपरलेटिव हो जाएगा यंगेस्ट। इसके बाद हमें यहाँ पे सोलर सिस्टम का एक चित्र दिखाई दे रहा है चौदहवें नंबर के क्वेश्चन पे। इसके बारे में हमें लाइन लिखने को बोल रहा है, फाइव सेंटेंस। तो the solar system is about चार से लेके छः billion year old. If formed by gravity in a large cold, most of this matter came together in the center and the rest flattened into on orbiting disc that became the solar system. बच्चों को अगर भी इससे ज़्यादा जानकारी पता है, उनके कॉपी में समा रहा है, तो वे इसके बारे में अवश्य लिखें। प्रत्येक बच्चे का उत्तर यह अलग-अलग हो सकता है, ज़रूरी नहीं कि यही उत्तर सबका एक सा हो। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, write an application to the principal of your school grant you for dash leave as you have fever. अपने विद्यालय के प्रिंसिपल सर से छुट्टी लेने के लिए, चार दिन की छुट्टी के लिए आवेदन पत्र लिखना है, जिसमें का कारण आपको बुखार का बताना है, जिसके कारण आप चार दिन की छुट्टी लेना चाह रहे हैं। तो टू द प्रिंसिपल गवर्नमेंट प्राथमिक बालक शाला, जो भी आपके स्कूल का नाम है बच्चे का, वे यहाँ पे फिलअप करेंगे। Subject application for four days leave. Respected sir, I beg to say that I have been suffering from fever since last night, so I am unable to attend the class. Kindly grant me a leave for dash. यहाँ पे डेट आ जाएगी। यहाँ पे आप your obediently people भी लिख सकते हैं। जगह के अभाव के कारण हमने स्टूडेंट का नाम लिखा है। अब यहाँ पे आप अपना नाम लिख देंगे। अब आते हैं class seventh has decided to go on the picnic this Wednesday. Ram, Meena, Maya and Ravi are absent today. Send them a message, include the following information. मतलब जो बच्चे रवि, राम, मीना, माया और रवि जो एब्सेंट है, उनके पिकनिक में ले जाने के लिए उन्हें एक मैसेज देना है। उन्हें जानकारी पहले से पता नहीं है, तो उन्हें इस फॉर्मेट के माध्यम से मैसेज दिया जा रहा है। इसमें दिखाया गया है the place of picnic, the date and the day, the meeting point और the eating and playing material. Message है, यहाँ पर डेट लिखा है हमने जैसे अट्ठारह एक दो हज़ार बाईस, जिस दिन पिकनिक जाने की यहाँ पे दिनांक है चौबीस एक दो हज़ार बाईस। यहाँ पे आप कोई भी प्लेस लिख दीजिए जहाँ आप पिकनिक जाना चाहते हैं। जैसे हम लिखा है राम मंदिर सोनपुर। फिर meeting point go on picnic और मटेरियल टू ब्रिंगिंग जो साथ में लेके आना, जैसे हमने लिखा है क्लॉथ्स, टिफ़िन और मेडिसिन जो ज़रूरी मेडिसिन है।
तो यहाँ पे बच्चों को मैसेज दिया गया है। तो साथियों, आज हमने प्रतिभा पर्व मूल्यांकन वर्कशीट 2021-22 विषय अंग्रेजी के अंतर्गत कक्षा सातवीं की महत्वपूर्ण मूल्यांकन वर्कशीट को देखा है। उम्मीद है वीडियो पसंद आया होगा। चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहेगा। साथियों, मेरे चैनल में प्रतिभा पर्व संबंधी और भी वीडियो डले हुए हैं। बच्चे अगर कठिनाई महसूस हो रही है उन्हें वर्कशीट भरने में या project कार्य करने में, तो आप वहां से वीडियो का सहारा ले सकते हैं। आपकी सुविधा के लिए यह वीडियो बनाए गए हैं। धन्यवाद।